देखूं मैं तैनू जैसे चांद तकता है, पानी में सीप जैसे मोती रखता है, आंखों में तेरी मुझे रब दिख।
Hi friends, welcome to my YouTube channel editor Anand. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख चुके हो। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से कुछ इस प्रकार का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है, ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। फ्रेंड, ऐसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है Kinemaster. तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और फ्रेंड अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो Editing के लिए अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, हम अपने Kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको 16.9 का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फ़ोटोज़ का सिलेक्शन करेंगे। तो जिस भी फाइल में आपका फ़ोटो है, उस फाइल को आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपने फ़ोटोज़ का सिलेक्शन कर लेना है। तो फ्रेंड, यहाँ पर आप जितने फ़ोटो लेना चाहते हो उतने फ़ोटोज़ का यहाँ पर सिलेक्शन कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने 5-6 फ़ोटो का सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने 5-6 फ़ोटो का सिलेक्शन कर लिया है। उसके बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, इस फोटो को हमें अच्छे से सेट करना है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें इस फोटो पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें पेन एंड जूम में आ जाना है और हमें कुछ इस प्रकार से इसे बराबर कर देना है और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके अच्छे से सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब हम सेकंड वाला फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम पेन एंड जूम में आएंगे और कुछ इस प्रकार से इसे बराबर कर देंगे और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके अच्छे से सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। तो इसी प्रकार से हमें सभी फ़ोटो को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे जल्दी जल्दी कर ले रहा हूँ ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने सभी फ़ोटो को अच्छे से एडजस्ट कर लिया है। अब इसमें अपना ट्रांजिशन इफेक्ट डालेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हमें इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम अपने ट्रांजिशन इफेक्ट में आ जाएंगे। अब यहाँ से हमें एक इफेक्ट डाउनलोड करना है। तो उसका नाम है यहाँ पर रोटेट शिफ्ट, इसी को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको उस स्टोर के ऑप्शन में जाना है, यहीं से आपको डाउनलोड कर लेना है।
उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर 5 वाला दे देना है। देने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हम सेकंड वाले प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और उसी वाले फाइल को ओपन कर लेना है और यहाँ पर 5 वाला ही दे देना है। तो फ्रेंड आपको सभी में 5 वाला ही दे देना है। तो चलिए फ्रेंड मैं इसे भी जल्दी जल्दी कर ले रहा हूँ ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड यहाँ पर हमने अपने सभी फ़ोटो में ट्रांजिशन इफेक्ट को अप्लाई कर दिया है। अब इस वीडियो को हमें एक बार सेव कर लेना है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप 1080 पे और 24 रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड जब तक हमारा वीडियो सेव हो रहा है तब तक हम वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड हमारा वीडियो सेव हो चुका है। अब यहाँ से हमें बैक आ जाना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर हमें इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको 16.9 का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड हमने जिस वीडियो को अभी अभी एक्सपोर्ट किया था उसी वीडियो को यहाँ से हमें ऐड कर लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ से हमें कट कर देना और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक Template video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने Template video को ऐड कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें स्पीड स्क्रीन पे आना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें इस फर्स्ट वाले वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें 3 डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें डुप्लीकेट एज लेयर कुछ इस प्रकार से बना लेना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद यहाँ पर इसे रोटेट भी कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से, और इसे अच्छे से छोटा करके लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस फ्रेम में सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड इसी प्रकार से आपको भी अच्छे से इसे रोटेट करके सेट कर लेना है। फ्रेंड आपको सेट करते समय जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। उसके बाद यहाँ पर हमें 3 डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से। करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। अब फ्रेंड इसमें अपना ब्लर इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर इफेक्ट में आएंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें बेसिक इफेक्ट में आना है और यहाँ पर फर्स्ट वाला कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है और इसकी साइज को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद यहाँ पर हमें 3 डॉट पर क्लिक करना है, इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से, और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक रख देना है। रखने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है।
फ्रेंड यहाँ पर हम फर्स्ट वाले वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर इसकी वैगनेट को हमें कुछ इस प्रकार से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें सॉन्ग आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो सॉन्ग लगाने के लिए सिंपली आपको इस ऑडियो के सेक्शन में जाना है, यहीं से आप लगा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को आपको थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हो और सेव पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।